नमस्कार साहित्यतक के बुक कैफिके एक दिनी किताब में मैं जय प्रिकास पंडे आपका स्वागत करते हूं और आज मैं पुस्तक मेले में खुई भाषा प्रभाद गुश्वामी के इस व्यंग संग्रह के साथ उपस्तित हूं प्रभाद गुश्वामी पांच मार्च उनि प्रकारित्या यंग जन संचार में डिप्लोमा किया है 1978 से खेलों सांस्कृतिक और साहित्यक विश्वयों पर लिखते रहे हैं हजार से अधिक लेक प्रकासित हो चुके हैं ब्यंग देश के लगवक सभी बड़े पत्र-पत्रिकाओं में प्रकासित हो चुका है और बहमत क कि बखरी चुगली की गुगली और ऐसा भी क्या सिल्फी आ न air ये व्यंग संग्रहुन के प्रकासित हो चुके यह ऑंठ ऑठ शाजा व्यंग संग्रहूं में भी उनकी चीज़ें आ चुकी हैं रेडियो कमिंटरी के जाने माने हस्ताकशर रहे हैं आंखो मैच से लेकि एक द्यूसी अंतराष्टृ क्रिकेट मैच टी ट्वेंटी और रंडजी ठ्राफिस अभी का कर चुके हैं दुनिया वर में गूम चुके हैं लेकिन क्रिकेट कमेंटेटर से इतर प्रभाद गुष्वामी की जो अपनी पहचान में कह सकता हूं वह मारक ब्यंक की ब्यंग के उनकी पुस्तक मेले में खोई भ़ाषा अपने आप में बताती है कि वह कितने अड़ के और इसमें 44 सामिल रही और प्रवाह का क्या कहना मैं देता हूं कुछ जानकारी देता हूं आपको कुछ ब्यंग के बारे में आग लगा दी यह पियंग जो पहला ही जंग्रमें सामिल है उसमें मिठो लाल नाम का एक आदमी है वह अचानक उसको पडूसी के घर से आवाज आती है कि आग लगा दी आग लगा दी वह परेशान होता है भागना सुरू करता है उसको लगता है कि अगर इस घर में आग लगी तो हमारा घर भी बचेगा नहीं वह तेजी से निकल के भागता है चिलाते हुए कि आग लगा दी आग लगा दी लोग सोचते है कि यह क्या लगा दी वो देखता है भागते हुए कि मंदिर मस्जीद जारपाद सब जगह तो आग लगानी की बात है वो सोचता है कि यार पूरा समय जो हमारा है वह इस तरह के विभाजन में लगा है कि चारों तरफ आगे ही लगी है तो कम से कम मैं जो है इस आग को बचानी की कोशिश करूं वह दोड़ रहा होता है रास्ते में जो है उसे कुछ मन चले योग मिलते हैं वह कहते हैं कि अरे कहां आग लगा दी क्या इंटरनेट ने आग लगा दी है वहां तो सब आजकल जलवा फुरूश्ट हो रहे हैं तरह तरह की बुल्ड तस्वीरें दिखती हैं इसी दवरान उसे एक पडोसन महिला मिलती है वो कहती है कि इतनी महगाई की आग लगी हुई है आपको कौन सी आग लगी हुई है जो आप कह रहे हैं इसके बाद वो आगे भागता है वो कहता है कि आप लोग मजाक कर रहे हो बकवास का समय नहीं है मेरे पास मलब 200 मीटर ज सब लोग हंस रहे हैं और उसके पीछे जो भीड से वर वहां उसकी तस्वीराय बनाती होई जा रही है और वह ळम पॉहुचता है आधे गंटे बाद ज CHined कि वहां जो है मकान माली और पडोसी इनका है वह उसका पूरा परिवाट टीवी पर देख रहे हैं और एक सो चल रहा है ना म्यूजिक का रियल्टी सो जिसको कहते हैं और वहां पर जो है वह जो जज है वह किसी गाने पर उचल कूद के बंदर की तरह से कहता रहता है आग कर दो आभासी मंच पर कवी सम्मेलन की बात करता हूं तो आप समझ सकते हैं कि इसमें वो कहते हैं कि सोसल मिडिया पर आजकल बड़ा गुल्यार है कवी सम्मेलन की बात करते हैं कोई भी कवी सम्मेलन पर उपर जो है सट पहन लीजिए कुर्टा पहन लीजिए नीचे चाहे कच्छी लुंगी कुछ पानी है या मत पानी है सब चलता है और अपना लाइब हो जाई है और यह दुकान जो है चलती रती है लोग टाइम पास करने के लिए बस यह जरूर है कि कभियों को जो पहले कुछ मिल जाता था रसरंजन या भोजन पानी नास्ता वो सब नहीं मिलता है और जो है जनता जो है वो चहरा देखती है आजकल सुन्दर मुखड़े पर लोग सुन लेते हैं चाहे लिखने के लिए कुछ भी हो और अब वो कहते हैं कि इनकी जील सिगारी आँखों में डूब कर जनता कभीता को भूल जाती है और कभी सम्मिलनों पर जो लोगों को कभी स्टाइब यहां से वह सुडू करते हैं कि जो अलग-अलग सोशल मेडिया के मन्च हैं उन पर किस तरह से कभीयों का पर्चय दिया जाता है तो जो कट प्रिस्ट के मसिया हैं इधर से उठाया और उधर चिपका दिया उधर से मारा इधर पका दिया और दिन भर वियस्त रहते हैं इसके अलाबा एक रौनक इंस्टाग्रामी हैं ये कवियों की बात कर रहे हैं वो सुन्दर चेहरों के पुजारी हिनकी तलवार है दुधारी सोसल मीडिया हिनका देवाला है मंगला आरती के मानिंद पट खोलते हैं और देर रात सोने से पहले सेयन आरती के समय दिन पर भेशते रहते हैं इसके बाद वो करते हैं भीखू वाटसेपी भी हैं जो तरह तरह के मौसम में अपने को ठीक करने के लिए पहुंच जाते हैं लेकिन सबसे मारक भ्यंग जो इस पर पुस्तत मेले में खोई भाशा है मैं बता दूं कि यहां पर प्रभाद गोश्वाम अपने ब्यंग का जो असली अर्थ है वह प्रस्तूत किया है ब्यंग का मतलब जो पढ़ते समय आपको चाहिए जितना भी रोमांच भरे यहां साए लेकिन कहीं गहराई तक आपके दिल में बैठ जाए और लंबे समय तक भूले नहीं और आपको जिजोड कर रख दे अपन बश्वों से लेके पुस्तकों तक के मेले आदमियों को लोग आते रहें और उस मेले में बहुत सारी लोग खो भी जाते थे पुराने फिल्मकार उन खोये लोगों पर बिछड़े लोगों पर बहुत सारी फिल्में इस थीम पर बनाए हैं कि जो लोग बच्पन में मेले मे गुम गए थे वो कभी बहां का निसान और कोई टेटू देखके और कोई पहचान पाकिस सालों बाद मिल जाते थे लेकिन वो कहते हैं कि एक बिशाल पुष्टक मिले में एक लेखक के साथ उसकी बेटी जिसका नाम था भाषा वो मिले में बेखके और जब वो लेखक पुष्टकों की दुकान में अलग-अलग किताबे देख रहा था तब वो भाषा खोगे उसी समय निजन। नजरों से भाषा को देखकर कहता है किम्हारेश की मिलवाता हूं और जिस तरह से खोईवे बच्चे को कोई गुंडा मवाली ले जाता है, हर बाद में उससे भीख मंगवाता है, या काल कोठरी में डाल देता है, या कभी लड़की हुई तो कोठे पर बेच लेता है, उसी तरह से मासूम भासा जो है उस प्रकाशक पर जो बाजारू जानी की काल कोठरी में बंद कर देता है, भासा डर से थर्थर काप रही है, लेकिन प्रकाशक का दिल पसीजता नहीं है, इसके पिता की पहुंच से यानि असली लेखक की पहुंच से भासा को दूर कर देता है, उधर पिता को जब कोई पाठक नहीं मिलता है और वो परिश बड़ी हो गई है तब उसकी मासूमियत खो गई है उसकी जिंदगी में आक्रोज है बचपन के खो जाने का दर्द और बिगड़ी संतानों जैसी दरिंदगी उसके अंदर है आज उसे प्रकाशक, फिल्म निर्माता, राजनेतिक हस्तियां पैसों की चमक दिखा कर अपने हित साधने के लिए धडले से इस्तेमाल कर रहे हैं, कहीं राजनीत के गलियारों में वह सस्ती टिपड़ियों में इस्तेमाल होती है, कहीं गैंगैस्टर किसी को डराने के लिए उसका इस्तेमाल करते हैं, तो कहीं मासूम बच्चों को फुसला कर सामोहिक बलाकार के लिए उस का उपयोग हो रहा है कहीं बाव अपने मातहत को टार्गेट पूरा करने के लिए गाली गलोच का माध्यम बना रहा है भासा को तो कहीं चुनाव में बिगडी हुई राजनी थी को चादी काटने और पक्ष बिपक्ष के खिलाब जहर उगलने में भासा का इस्तिमाल हो रहा ह भासा आज प्रेमचंद की काानियों दिनकर से लेकर निरज की कविताओं और गीतों से धर्म बेर भारती मनों और शैम जोसी के उपन्यासों या हर्चंकर परशाई और सरब जोसी के ब्यंग बानों से निकल कर कहीं खो गई है अब फिल्मों में न तो साहिर लुध्यानी है न राजेंद क्रिष्ण न स्रजयपूरी न सैलेंद भासा ब्रेथलेस और रेपर्स के जमाने की हो गई है जो भासा के साथ रेप कर लेए खोई हुई भासा वेवेद रूपों में कितनी बिगड़ी हुई है इसे OTT बेब सीरीज और फिल्मों पर आप देख सकते हैं पुस्तक मेले में खोने के बाद लेखक अपनी उस बेटी भासा को जैसे उसने बच्मन में बाजा के दौरान खो दिया था आज तक प्राप्त नहीं कर सका है लेकिन जो प्रकाशक ले गया था चालू प्रकाशक साहित्य का वह आज भी भासा का इस्तेमाल अपने ब्यापा है चाहे मेडिया हो चाहे साहित्य हो चाहे समाज हो चाहे राजनीति हो चाहे खेल का मैदान हो चाहे प्रसारों हो जीवन के जितने भी पहलू हो सकते हैं चाहे पालतु कुत्ते हो या उन कुत्तों का अतंक हो प्रभाद गोश्वामी ने ब्यंग के माध्यम से अपनी कलम चलाई है अगर आप अच्छे ब्यंग को पढ़ना चाहते हैं तो इस पुस्तक को खरीद कर पढ़ सकते हैं, पुस्तक मेले में खोई भासा इसके प्रकाशक हैं, इंडिया नेट बुक्स, मैंने पहले ही बताए, 104 प्रिष्ट संख्याय, 44 व्यंग इसके अंदर सामिल हैं, मुलिक केवल 200 रुपए हैं, उमीद है साहीति तक काया है एपिसो ताकि आपको अच्छी पुस्तकों को चुनने में असानी हो, कल ठीकिसी समा ऐसी ही किसी एक कृति के साथ फर में लूँगा, देखते रहे हैं साहीति तक धन्यवाद। झाल